जेजेपी के नेता दुशन्ट चोटादा ने आज रोतर की जन संबान रैली से सीधे सीधे प्रणमंतरी दरेंदर मोदी पर बड़ा हमला बोला है। दुशन्ट ने हर्याना के मुख्य मंतरी मनोरलाल खटर से ज़्यादा मोदी पर नजला गिराया। मोदी पर निसानस हातते हुए तुशन्ट चोटाला ने कहा कि BJP के पास मनी है और मीडिया है लेकिन हमारे पास केवल मैन पावर है। साथ ही कहा कि इस मैन पावर से वे BJP की मनी और मीडिया दोनों पावर को सिकस्ट देने में काम्याब होंगे। रैली के दोरान पंडाल भीड से खचाकच भरा हुआ था और अगर कंपेर की जाए तो दो मेने के अंतराल में पिछली दो रैलीयों से इस रैली में जमा भीड कुछ ज्यादा नजर आई दुशन ने पंडाल में मुझोद लोगों से कहा कि बीजेपी की पैसे की ताकत के आगे तो आप नहीं लड़ पाओगे दूसरी इनकी मेडिया की ताकत है छे परदेसों में बाढ़ आई सेकड़ों लोग बेगर हो गए लेकिन नैशनल टीवी पर कोई परचार नहीं कोई समगचार नहीं उन्होंने तुगलकाबाद का भी उधारन लिया दुशित ने कहा कि तुगलकाबाद में प्राचीन रवीदास का मंदिर तोड़ा गया लेकिन किसी राष्टी चैनल ने उसे नहीं दिखाया यूवा बेरोजगार हो रहे हैं कामदंदे बंध हो रहे हैं दुशित ने कहा कि एक तीसरी ताकत है जो बीजेपी के पास नहीं बलकि जन्ता के पास है और खास तोर पर जेजेपी के कारिकरताओं के पास है उन्होंने कहा कि तीसरी ताकत आपके पास है बीजेपी की मनी और मीडिया की ताकत के आगे आपकी यानि की लोगों की मैन पावर दिखाने का काम करो अर्याना की खटर सरकार पर निसाना साथते हुए दुशन्त ने कहा कि पांच साल में तीन बार प्रदेश को जलवाने का काम किया है रेली के दुरान दुशंत ने अपनी पार्टी की तरफ से चुनावी वायदे भी किये आईए आपको सुनाते हैं दुशंत ने रेली के दुरान क्या कहा तों कोई परचार नहीं हुआ साथियो हमारे पडोस दिल्ली जो हमारे देश की राजधानी है पांसो सोड़ा साल पुराणा संथ सुरुमनी रवीदास जी का मंदिर तोड़ा गया रात और रात उसको जगे से अटागायब कर दिया गया मगर एक खबर भी किसी राश्ट्रे चैनल पर आपको देखने को नहीं मिले साथियो आप खुद उठा कर देखो आज देश की अर्थिविवस्ता क्या है दिन प्रति दिन हजारों युवा बेरोदगार हो रहे हैं आज धन्दे बंद हो रहे हैं लोगों के मगर क्या कोई टीवी पे उसका परचार दिखता है मगर टीवी पे एक चीज जरूर दिखती है भाई मोदी तो अमरीका जालेगा मोदी तो ट्रम्प के जप्पी पालेगा मोदी तो न्यू जादू ये समझन की बात है ये मोदी सिर्फ फोटो के चार्ण का रह जेगा अगर करता मोदी तो हमारे बीच में 14 दिन पहले आया था बताओ अरियाना के लिए के देखे गया कि अरियाना के बालकों की नोकरियों का वाजा करकर गया क्या अरियाना जो अपराद के नाम तोर पर आज परदेश नी देश के अंदर चोथे नंबर पर आता है क्या यहां हमारी माता और बैणों की वेपारियों की सुरक्षा के लिए कोई कदम उठा के गया बर एक चीज जो पान साल पारलेमेंट में भी रह कर देख ली और बाई तीन महीने पारलेमेंट से बाहर हो लिए इसके दोरान भी देखी है कि एक चीज के आगे थाम मुकाबला नहीं कर सकते और वो चीज है मोद्दी की फोटो की ताकत के आगे मगर साथियों एक चीज समझने की है जो आध हालाद देश के है ये बीजेपी तीन सो तीन सांसद लेके उपर गई और हर्याणा में नारा दे दिया पिछेतर पार करेंगे साथियों इनको याद दिला दो कि 1984 के अंदर जब स्वर्गे राजीव गांदी जी देश के प्रधान मंत्री बने थे उस समय चार सो ग्यारा सांसद कॉंग्रेस के जीत के आये थे और हर्याणा में नारा दिया जाता था कि भाई एक स्टीट भी विपक्स की नहीं छोडेंगे ये नारा दिया गया था ये बुडे बुदर्ग बैठे इनको पता है बेन कुमारी फूलवती जी बैठी है ये तो पहली पदियात्रा जो चोधरी देविलाल जी ने करी थी सायद उस समय सोड़ा साल की उमर की थी तब चोधरी देविलाल की उंगली पकड़का दिली तक उनके साथ गई थी साथियों इनने वो दोर देखा है जब लोग डरा करते थे क्योंकि टीवी पे इतने चैनल नहीं हुआ करते थे केवल मातर दूर दर्शन और रेडियो में परकार परशार भारती होता था उस समय ये बाते जन जन तक पोचाने का किसने काम किया साथियों जो तीसरी ताकत है जो बीजेपी के पास नहीं है आपके पास है वो कारे करताओं की सक्ती मैन पावर है इस बीजेपी की इस बीजेपी की मनी पावर मीडिया पावर के आगे अपनी मैन पावर दिखाने का काम करो हमारे बीच में बहुत ही आधर निये हमारे उपध एक्स जगरूप सिंग्धी बैठे है जब मैं पहली बार परचार में गया और मेरे को मिले तो मैंने पूछा परदान जी आपने राजनिती में कारे करता के बतौर कैसे काम किया कहता पुत मेरी तो एक गल छी कि चौधरी देविलालदा चुनाव सी रोडिच और मैं गड़ी लेके मुन्यादी करदा छी और शामनू पोस्टर लांदा थी शाथियों ये मैंपावर थी जो 1987 मुन्यादी और पोस्टरों से हर मोर चोक तक हर घर तक पार्टी का परचार करकर आई थी और आज भी आप से आगरे करता हूँ कि उस मैंपावर मनी उस मीडिया पावर और मनी पावर के आगे आज आपकी जुरूरत है कि घर गर जाओ एक एक घर एक एक व्यक्ति तक चाबी का चुनाव चिन पोचा कराने का काम करो और आप देखना जो खटर साब ने जो उड़ा साब ने 15 साल जो चंडिगड के ताड़े बंद करके रखे किसान कमेरे के लिए आपकी चाबी उन ताड़ों को खोल कर सेक्ट्रेट की चौथी मंजल पर जाने का अधिकार देगी शाथियो एक बहुत जुरूरी चीज है और मैं इतियास से उस चीज को देखता आया हूँ कि जनता का जुड़ाव कैसे होता है मैंने अभी अफता पहले भादूर्गड के कानोंदा गाओं में एक सबा के अंदर कारे करताओं की बैठक में जाने का मोका मिला और वहाँ पर स्वर्गे रंदीर नंबरदार जी की दरम पत्री मेरे पास आई और आकर अपने हाथ से एक दोजार का नोट देगी और केके गई कि बेटा तूने कहा था कि एक वोट और एक नोट के साथ संक्ठन में अपना सयोग करने का काम करो साथियो हमारे पास कोई पुझी पती विधायक के उमीदवार नहीं आप सोचो कि करोडों रुपे खर्च करने वाले लोग हम ले आएंगे आज अनूप जी को देख लेओ पिर्थी जी को देख लेओ राजदीप जी को देख लेओ यह आम घर्चे थे मरिन ने डॉक्टर जे सिंग चोटाला जी के साथ संगर्श किया और इनको जनता ने साथ देकर विधान सबा तक भेज़ने का काम किया आज चैसाम सुंदर सबरवाल हो आज ऐसी सीट पे जनरल साथियों की जुम्मेवारी बनती है कि आर्थिक तोर पर उसकी मदद करो आज मैं कमलेश सेणी जी की बात करू तो एक ग्रैणी वो है आज मैं बात करू रमेश पालडी जी की बाई उसने पालडी बोलना छोड़ देो उसको पालडी या यादब होने के नाते टिकेट नहीं मिली आज रमेश जी को टिकेट पार्टी ने दी है तो एक फोजी होने के नाते दी है साथियो एक रिटायर्ट फोजी की हैसी अतनी होगी कि वो चुनावी मैदान में लड़ने का काम करेगा और हमारे तो अर्याना प्रदेश का इतियास है अगरवाल समाज ने जब अगरोहा बसाने का काम किया मेरी लोकसबा का इस्सा है इसलिए इतियास मिर को याद है साथियो उस अगरवाल धाम को जब बनाया गया तो एक मुहीम चलाएगी अगरवाल समाज के और गाओं के लोगों के बीच में कि हमें हमारे इस धाम को बनाने के लिए सयोग चीए मर सयोग कोई मोटा नहीं मंगा कि 50,000 चीए 40,000 चीए उस समय एक बात कहीगी कि एक रुपे का नोट और एक इत के साथ इस धाम को सब के सयोग से हम बढ़ाने का काम करेंगे और आज भी जाकर अगरो हमें देख किया हो वो पुरणा एक रुपे का नोट और छोटी छोटी जो इंटे उस समय यूज होती थी आज भी उस धाम में पड़ी है साथियो 1987 वड़ा चुनाव था चोधरी देविलाल के पास कोई पैसों की गठडिया नहीं थी उनने नारा दिया था भी एक वोट और एक नोट के साथ अपने हर उमीद्वार का साथ देने का काम करो और मैं निवेदन करूँगा कि आज मौका है अपने उस वोट की नोट की ताकत को दिखाने का साथियो आज मौका है अपनी सक्ति को दिखाने का एक चीज जो पिछले तीन महिने से कई ना कई पत्रकार साथी भी बारी बारी ले आते है और कहते हैं कि भाई इस बार तो हर्याना का चुनाव तीन सो सत्तर पे लड़ा जाएगा साथियो तीन सो सत्तर का हम सलाम करते हैं क्योंगि उसको उटाया क्योंकि अगर सबसे पीडित कोई परदेश था 370 की वज़े से तो हर्याना परदेश था साथियो आज किसी गाव में चले जाओ सहीदों की मूर्तिया खड़ी है आज हर्याना की धर्ती पर ऐसा कोई गाव नहीं है जिसका लाल हमारे बोर्डर पर सहीद ना हुआ हो साथियो आज तो हमें जुरूर्थ है कि देश की सरकार जो 370 अटाने की बात करती है इस सरकार को तब मानेंगे जब ये सरकार हमारी अर्याना परदेश के लालों का खून भाएने से बंद कराने का काम करेगी आज भी आतंकवाद का अड़ा जो हिंदुस्तान का हिस्सा है जो काक्चों में आज हमारा है पीयो के अभी बाकी है साथियो एक-एक घर्यान भी आज इस सरकार के साथ खड़ा होगा एक-एक बेटा जो बोर्डर पर फोजी बन कर खड़ा है वो इस सरकार के मोदी जी के साथ खड़ा होगा जब ये सरकार पाकिस्तान के पीयो के को बापिस हिंदुस्तान का हिस्सा बनाने का काम करेगी साथियो एक चीज जरूर हमें समझनी है कि आज अर्थ विवस्ता की क्या हालत है आज बड़ी-बड़ी कंपनिया मारुत्ती हो, अशोक लीलेंड हो, हीरो हो, होंडा हो कोई कंपनी देख लिए बिरिटेनिया ने तो एक आर्टिकल ये दिया कि हमारे पांच रुपे का बिस्किट पारले जी वाड़ा भी बिकना कम हो गया ऐसी आलाज प्रदेश और देश की है इस अर्थ्विवस्ता की तरफ सरकार ध्यान नहीं देती आज तो इनके मंत्री संत्री कहते है कि गाडिया न्यूनी बिकरी कि टेक्सिया चलने लगी आप मुझे बताओ कि सरकार की सोच इसका मतलब ये होगी कि कोई गरीब बच्चा टेक्सी चलाता है तो उससे टेक्सी चलाने का भी अधिकार चीन लो कि प्राइवेट गाडिया बिक्णी शुरू हो जाएगी साथियो ये टेक्सी चलाने वाले अगर साधन की वज़े से रोकते हैं तो इस सरकार से पूछना चाऊंगा ये नया मोटर वीकल एक्ट आगया कटे चलान नहीं कटे बता देओ मैं तो देख रहा था फतेबाद के अंदर एक ट्रेक्टर का स्तावन हजार का चलान कटा गुडगामा में स्ताशट हजार का और फरीदावाद में इकत्तर हजार का साथियों मुझे वो दिन याद आ गया जब इस ट्रेक्टर को कमर्शल किया जा रहा था और आप लोगों के उसले से वो ताकत मिली और पारलेमेंट के अंदर उस ट्रेक्टर को बाड के बाप इस गाड़ा बनाने का काम किया मगर साथियों आप दुख होता है कि ऐसे सांसर में चुन कर गए जिन में बोलने की भी हिम्मत नहीं है पार्टी आए कमाड के आगे कि इस गाड़े ने तो बख्ष देऊ अभी निशान सिंग जी कह रहे थे कि मोटर साइकल का चलान काट दिया साथियों बीस हजार के मोटर साइकल सेकिंड एंड पे पत्चीस हजार की रसीद कटानी पड़ जै तो आदमी बाड़ेगा नहीं उस मोटर साइकल को तो के करेगा आप खुद सोचों कि पत्चिस पत्चिस हजार के मोटर साइकल के चलान कट रहे हैं पिछले दिनों एक ट्रास्पोर्टर आया उसने अपना चलान दिखाया कि मेरे ट्रक का चलान एक लाख हिक्कीस हजार रुपे का कटा साथियो इसका मतलब तो मोदी जी ने अर्थ विवस्ता के अंदर जो गिरा वट आई है उसकी बरपाई भी आम आदमी से लेनी शुरू कर दी यह चलान भी हमारे उपर एक नए तरह का कर लगाने का काम किया है और साथियो अगर यह लोग सत्ता में रहे तो यह गरंटी है कि मैंने बुलंचेर की एक निउस बड़ी थी जहां पर एक बैल गाड़ी प काम करेंगे चाथियो यह वादा मैं करता हूँ कि जिस दन परदेश में जन्नाएक जन्ता पार्टी की सरकार बनेगी सरकार बनते सार इस नए मोटर वहिकल एक्ट को परदेश में पूरी तोर पर समाप्त करने का काम करेंगे मैं तो खटर साब के बारे में बाशन पे तो ज्यादा ना काउच चार लाईने लिखके लाया था अराम ते सुन लिए खटर साब यह आपको समर्पित करता हूँ असी मैं से 78 भारवालों को रोजगार फिर भी उसले से कहते हो 75 पार फरसे से गर्दन परवार फिर भी कहते हो 75 पार PhD पास को लगा दिया चोकीदार फिर भी कहते हो 75 पार अशी लोगों को गोडियों से दिया मार फिर भी कहते हो फिचेतर पार साथियों 29 दिन रे गए साथियों 29 दिन रे गए हो जो ते हर इपके बाजपाने कर दे और याना ते बार क्योंकि साथियों चुनाव शुरू हो गया और कल दित्रे पत्तरकार शाथी मेर को मिले और कैने लगे कि गोशना पत्तर कब लाओगे मैंने का रात रात तो डट जाओ आज कुछ ना कुछ तोदरी देविलाल की याद में तो दे के जाना पड़ेगा शाथियो मैं आप सबसे अपील निवेदन करता हूं कि पार्टी की ग्यारा मुख्य गोशना आये थी उनको गरगर तक आपने ग्यारा महीनों में पहुचाया मगर आज जहाँ परदेश के विधान सभा चुनाव की बात है और जन्नायक स्वर्गे चोदरी देविलाल को आज हम सर्दा सुमन अर्पित करने आये उनके 106 सम्मान दिवस के उपलक्ष में डॉक्टर एजे सिंग चोटारा जी के आदेश अनुसार आज मैं ये वादा करता हूँ कि जैसे स्वर्गे चोदरी देविलाल जी ने गरीब बेटियों के कन्यादान स्कीम के अंदर 51,500 रुपे की गोशना करी थी थी 51,500 रुपे पेंशन के तौर पे देने का काम करेंगे साथियो आज कैंसर जैसी काड़े पीलिये जैसी बिमारिया गर गर परिवार परिवार तक पहुँच चुकी मैं जब जब मेरे सांशद के कारेकाल के अंदर गाउ में गया तो कोई ना कोई फाइल लेके आता था कि भाई कैंसर के इलाज के लिए परदान मंतरी के फंड से पीशे दिला दियो हम फाइले बेजते थे दाई तीन करोड रुपे की मदद परदान मंतरी के दफस्तर से भी हमने बांटी मैं डवाली गया पिछले दिनों तो विधायका जी ने भी दस्तस अजार रुपे जो विधायकों को पंद्रा लाख रुपे और पहले तीन लाख रुपे दिये जाते थे उसके अंदर से कैंसर के मरीजों को इलाज के लिए दिये मगर आज कैंसर का इलाज चाहे कीमो थेरपी हो चाहे पैट स्कैन हो एक आम आदमी के बसकी बात नहीं है और हमारे यहाँ से राजीव गांदी मेदानता अपोलों में जाने की इमत सायदाम गरीब आदमी की नहीं है यह वादा आज चोधरी देविलाल जी के 106 समान दिवस पर करते है कि जो लाइफ थ्रेटिनिंग डिजीज है चाहे वो कैंसर हो चाहे वो कालिया पिडिया हो साथियों आपका राज बनने पर हर गरीब आदमी का इलाज मुफ्च में करवाने का काम सरकार करेगी एक बात श्रीमती नेना चोटाला जी ने अभी आपके बीच में रखी और बहुत बड़ी समस्या है पिछले दिनों मैं जन चोपाल के माध्यम से जब मैं में में रात को रोए सोया बहु गाउं में तो अगले दिन पहला प्रोग्राम मोखरे में था और मोखरे के अंदर ताई इंदरो आई और चेक कर वाली हो भाई सही नाम है इंदरो इस था ताई इंदरो आई और मेरे सिर पे हाथ रखके कहती बेटा इन ठेक्यां का कुछ कर दे मैं के बात होगी ताई कि चार दिन पहले पेंशन आई थी दोजार तेरा ताउ सारी पी गया साथियो आज गाउं के अंदर खास तोर पर हमारी महिलाए परेशान और ये परेशानी का जरम दाता अगर कोई है तो कॉंग्रेस पार्टी है ये उड़ा साब की सरकार में गाम गाम में ठेके खोले गए थी पांसो मीटर गाम से दूर कर दिऊंगा साथ ये वादा हम करते हैं कि जेजेपी का राज बना दो इन गामाते दूर कर दिऊंगा ठेके आने गामों के आसपास भी नहीं दूराने दूरा पेपर इक शाय चली, कल मैं देख रहा था, एक रिपोर्ट आई कि मेंदरगड जीले से 24 अजार बच्चों ने कलर के फोरम भरे, साथियो एक गरीब बच्चा, 1200 का फोरम भरता है, उस पे कितना आर्थिक दबाव, नोकरी मिलना ना मिलना तो बहुत दूर की बात है, उस फोर अर्याना प्रदेश में कोई भी बच्चा नोकरी बरना चाहेगा, बाइस साल की एक मुझ सो रुपे की फीस बर दियो, उस से ज़्यादा फीस बरने की फोरम में जरूरत नहीं, और जहां, अभी मैं आ रहा था जब देखा, बस में छोरे जा रहे थे, छोरिया यू लटकी लटकी पेपर देने बस में जा रही थी, और रानी की बात है, पलवल वाड़ों को यमना नगर बेज दिया, यमना नगर वाड़ों को मिवाद बेज दिया, सिर्शाव वाड़ों को बादुर सेंटर दे दिया, और रोत अकाड़ों को फर्देबाद दे दिया, इस विवस् करें और उसके लिए अगर उनके संसे है कि टीटर चीटिंग करवाता है तो टीटर का जिला हम बदलने का काम करेंगे वर यह वादा है यूँ आपने ग्रह जिले से बाहर पेपर देने नहीं जाएगा एक चीज और जो संग्ठन के तमाम साथियों ने सुझाव के तोर पर भी दी था और उसको हमने बड़ी अच्छी तरीके से समझने का देखने का काम किया कि भाई शेहर में रेन ये बच्चों को फाइदा के है कॉलिज जाने के लिए 15 मिनेट मोटर स्काइर कल पर स्कूटी पर कॉलिज के आने से 15 मिनेट में घर पहुंच जाता है और गाम के बच्चे की के आलात सुबह बस में टंगेगा दो गंटे में शेहर आएगा पढ़ने और दुपैर ने बस में टंगेगा सामने घर पहुंचेगा दो गंटे बाद चार गंटे बच्चों की विवस्ता की जो पढ़ाई के अंदर मुकाबले के कॉम्पिटिशन में आने के अंदर लगने चाहिए वो शिर्फ बस के सफर में निकल जाते है और गाओं का बच्चा इसलिए दिन प्रति दिन पिछड़ता जाता है गाओं के बच्चे के अधिक यार इसलिए दिन प्रति दिन कम हो जाते हैं इसलिए हमने ये निर्णे लिया है कि आपका राज बढ़ने के बाद चाहे वो स्टाफ सिलेक्शन कमिशन हो चाहे पबलिक सर्विस कमिशन हो गाओं में पढ़ने वाले बच्चे को दस अंक फालतू देने का काम आपकी प्रत्रिया है और बहुत शे ऐसे घर देखे हैं जिन में आज तक एक रोजगार नहीं है सातियों जिस घर में रोजगार नहीं है ये वादा मेरा है राज बढ़ने पर उन लोगों को प्राचमिकता देकर हर घर तक रोजगार पुणाने की विवस्ता आपकी पार्टी खटर साब ने तो रोजगार की पर्ची खर्ची की पतानी कितनी एडवर्टाइजमेंट करोड और रुपे की उड़ा दी पत्रकार साथी कि अगर जुडीश्री का पेपर लीख हुआ तो इस खटर साब की सरकार में हो एक एक करोड में अमबाडा बिकतावा पकड़ा गया साथियो नाइब तसीलदार का पेपर लीख हुआ रिवाडी के अंदर ड़ाइलाक में भिकतावा पाया गया एक इंक्वाइरी सुप्रीम कोट के जज़द्वारा करी जारी है दूसरे के उपर F.I.R. होके आज जेल में बंद है छे दिन पहले गुडगाओं निगम की 120 पन्नों की रिपोर्ट आई उसके अंदर लिखावा है कि MP, MLA की सिपारिस से अगर आप लोग आओगे तो निगम में ठेकेदारी पर्था में आपको प्राथ मिकता दी जाएग फिर पर्ची और खर्ची कड़े रेगी साथियो आज खटर साब का काम देखो कि हमारे अर्याणा का बच्चा जिसने बीटेक करीवी उसको के लगाया गुरूप D में चपडासी और गुजरात का बच्चा जिसने भी बीटेक करीवी उसको के लगाया S.D.O. इलेक्ट्रिकर खटर साब ये बेदवाव क्यों अर्याणा पर्देश की धर्ती पर जब रोजगार है हमारी धर्ती उन्ने ली हमारा बिजली पाणी आज उन फेक्ट्रियों में चलता है तो नोक्रियों में महरा अधिकार क्यों ने अरे सरकारी में तो दे सकते थे S.D.O. इलेक्ट्रिकल की लिस्ट आउट हुई तो 78 में से आथियों इसका मतलब तो गुजरात मोडल की प्लैनिंग 2017 से खटर साब ने कर दी और दीरे दीरे जा प्राइवेट सेक्टर में तो मारे रोजगार चिन गे आज गुड़गाओ देखो 17 लाख नोक्रिया है अर्य रियाना की इस्सेदारी तीन साड़े तीन लाख साथियों ये वादा मेरा आप लोगों को है एक एक पड़े लिखे युवा को है कि मैनत करो अगले 29 दिन राज बनाओ प्राइवेट हो सरकारी हो हर नोकरी में 75% का अधिकार आपको रियाना के बच्चों को देने काम काम कर गैस टीचर के धरने पर जाके आया उससे पहले कंप्यूटर टीचर मेर से आके मिले मैंने स्वम अलग अलग जगे रोडवेज के हो बिजली भी भाग के हो सफाई हो होम गाइड हो अलग अलग करमचारियों से तर्चा भी करी मर सात्यों पांच साल में खटर साब ने केवल मातर जूट के पुलिंदों को छोड़ कर करमचारियों के भविश्य के बारे में एक कदम उठाने का काम नहीं किया पांच सेप्टेंबर को सिक्षक दिवस पे जूट बोला कि हमने गैस टीचरों की लैब टेंडेंटों की तनखा में वृद्धी कर दी साथियों ये तो मनो प्राई के लिए एक हो जाओ अगर बीजेपी से लड़ना है तो न्यू अलग अलग धरने पे बैठे काम नहीं चलेगा जन्नाएक जनता पार्टी की और से वादा करता हो अगर कोई भी करमचारी संक्ठन सब को साथ लेकर करनाल विधान सभा से चुनाव मुख्यमंत्री के सामने लड़ना चाहेगा तो जेजेपी तन, मन और धन के साथ उसका समर्थन करकर वाचुनाव लड़वाएगी और जहां करमचारीों की बात है आज सारे करमचारी परेशान है कॉंग्रेस की कुनीतियों से और बीजेपी के जूटे वादों से मैंने तो 9 दिसंबर को जीन के अंदर भी एक बात कही थी कि हर्याना परदेश के अंदर जेजेपी की सरकार बढ़ने के बाद पुरानी पैंशन स्कीम को जहां हम दुबारा इस परदेश में जो की तो लागू करने का काम करेंगे वही तमाम हर्याना परदेश के करमचारी साथ के लिए पंजाब के बर पर वेतन देने का भी काम साथ में करने का काम करेंगे मर एक वर्ग है जिस वर्ग को आज तक किसी ने देखा नहीं सोचा नहीं और भाई हमारे सेवादल वाड़ों की भी हम थोड़ी तो बात सुन लेते हैं सेवादल के अंदर दो सरपंच है और दोनों ने धन्ना एक समांग रखी है बहिए सरकार केती है हम पेंशन बान देंगे सरपंचों के तो पेंशन से तो सरपंची का टिन्योर खतम हो जाएगा फिर कोई दो रुपे उसके घर में रहने का जुगाड होगा मर आज के दिन समस्या क्या है गाम में बहाश चोरी हो जाती है तो भी आजप पढ़ कर कहते है कि सरपंच साब चलो थाड़े बेहिस की रिपोर्ट लिखा के आड़ी है कोई छोटा तैसील में काम होता है तो कहते सरपंच साब चलो तैसील चलते है मर किसी सरपंच का आर्थिक हालात ऐसी नहीं है कि वो थीन अजार रुपे परतिमा के अंडर जाकर हर डिस्टिक हेड़कोटर या चंडिगड में जाकर अपने गाउं की समस्याओं की फाइलों को क्लियर करा कराएगा इसलिए आज हम यह निर्णे लेते हैं जैसे चोधरी देविलाल ने ग्रामी नांचल के अंदर चाये वो नंबरदारी की बात आई हो चाये चुपालों की बात आई हो बराबर इस्सेदारी देड़े का हर वर्क को काम किया था यह वाजा आज हम करते हैं कि अरियाना प्रदेश के अंदर जेजेपी की सरकार बढ़ने के बाद हर सरपंच को जह आज 3,000 रुपे तंखा मिलती है प्रतिमा 8,000 रुपे मिनिमन वेज के बराबर तंखा दे देने का काम करेंगे हर जिला परिशत के साथी को जह आज 3,000 रुपे तंखा मिलती है क्योंकि जिला परिशत में गाम ज्यादा होते है उसको 10,000 रुपे तंखा देने का काम करेंगे और जहां ब्लोक समीति के मेंबर की बात है आज 6,500 रुपे तंखा मिलती है उसको 4,000 पंचायती राज के साथियों के लिए कि मैंने कई बार अर्याना रोडवेज में सफर करने का काम किया है और अर्याना रोडवेज में सीट नंबर 13 और 14 के आगे लिखा होता है कि MP और MLA शायद MP MLA तो बैठते ना हो क्योंकि आज सब के पास गाडिया है मगर आज हमारे सरपंचों को मेंबरों को जिला परिशद और ब्लोक समिती के मेंबरों को हर रोज बस में जाना पड़ता है चैट डिस्टिक हैड कोटर जाना पड़े इसलिए ये फैसला हम सब मिलकर करते है कि जेजेपी की सरकार बढ़ने पर पंचायती विराज विभाग के अंदर जो भी प्रतिनिती चुना जाएगा अपने ग्रेज लेके अंदर आने जाने के लिए रोडवेज का सफर उसके लिए पूरी तोर पर माफ करने का काम करेंगा शातियो एक चीज जरूर और बोलना चाहूँ बीजेपी आड़े कोई भी बात होती है अगर उनके विरोज में जाती है तो बारी बारी के देते है भारत माता की जैज खटर साब ने फर्षा यूँ गुमाया और गुमा के उसको कहा दादे को उमारे को बारदवाद जी को कि भाई तरी गर्दन काट दिऊंगा और फिर गर्दन न्यू सिद्धी करके कहता है भारत माता की जैज तो मैं उस पे जरूर कुछ बोलना चाहूँगा हर्याना को लुटा कर खोया फिर भी कह दो भारत माता की जैज असी असी लोगों का खून बहाओ फिर भी कह दो भारत माता की जैज फिर कह कर भारत माता की जै हर्याना की बिजली पानी को दिल्ली की और रवाना कर दो फिर भी कह दो भारत माता की जै मगर अब हम बोलेंगे भारत माता की जैज सीमा पर खड़े जवान की दाए, भारत के नौजवान की दाए, और साथियों अंत में बोलूँगा, ये जुमले बाजों से, इन जूट बोलने बाजों से, इन साथियों से, इन जूठे पाखंडियों से जैसे हम कह रहे थे कि बारत मता कीजे बारत के किसान कीजे सीमा पर खड़े जवान कीजे यूआ नोजवान कीजे साथियों इन जूठे पाखंडियों की 21 उक्टूबर को बुला दो भे झाल